इस वक्त की बड़ी खबर बिहार के सिवान से आ रही है। बताते चले कि बिहार के सिवान के पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन के बेटे Osama साहब को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जहां इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि Osama साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि Osama की गिरफ्तारी कोटा से हुई है। हालांकि अभी तक कोई आधारिक पुष्टि इसकी नहीं हुई है। Osama साहब पर सिवान में दो और मोतिहारी में एक केस दर्ज है। Osama साहब को कोटा ग्रामीण के रामम गणमंडी थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि शांति भंग करने के आरोप में Osama को गिरफ्तार किया गया है। बताया जा रहा है कि Osama अपने दो साथियों के साथ बिना नंबर की गाड़ी से जा रहा था और शांति भंग की धारा एक सौ इक्यावन में उसे गिरफ्तार किया गया है। और इस वक्त की आपको बड़ी खबर बता रहे हैं, दरअसल 6 अक्टूबर को हुसैनगंज थाना में छपिया गांव में जमीन को लेकर विवाद हुआ था। बताया जा रहा है कि 42 कट्ठा जमीन को लेकर दो पक्ष आमने सामने आ गए थे। जमीन मालिक अभिषेक कुमार ने हुसैनगंज थाने में मामला दर्ज कराया था और इस मामले में Osama और उनके करीबी सलमान सहित चार लोग को नामजद और 12 अज्ञात को आरोपी बनाया गया था। खान ब्रदर्स पर गोली चलवाने का भी जो है आरोप Osama पर लगा था। दरअसल 5 अप्रैल 2022 को खान ब्रदर्स के रईस खान पर गोलीबारी हुई थी और इस मामले में Osama साहब समेत आठ लोगों को आरोपी बनाया गया था। और मामला सामने आने के बाद शहाबुद्दीन की पत्नी हीना साहब ने कहा था कि यह राजनीतिक वर्चस्व को लेकर किया जा रहा है। मोतिहारी के रानी कोठी में जमीन विवाद में मारपीट और फायरिंग भी हुई थी। यही घटना 1 अगस्त 2023 की है। मामले में दोनों पक्षों की तरफ से आवेदन दिया गया था। एक पक्ष ने Osama समेत छह लोगों को आरोपी बनाया। पूरा मामला Osama के बहन ससुराल का है। खैर, किसी भी तरीके का भी आधारिक पुष्टि जो है वो नहीं किया गया है कि Osama साहब गिरफ्तार हुए हैं नहीं, लेकिन ये खबर जरूर सामने आ रही है कि पूर्व सांसद बाहुबली पूर्व सांसद मोहम्मद शहाबुद्दीन के बेटे Osama साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। कोटा से Osama साहब जो है गिरफ्तार हो गए हैं और इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। कहीं ना कहीं Osama साहब के समर्थकों में भारी नाराजगी जो है वो भी कुछ समय में देखने को मिलेगी। खैर, अभी फिलहाल आधारिक पुष्टि नहीं हो पाया है कि Osama साहब के बेटे जो है वो गिरफ्तार हुए हैं या नहीं हुए हैं, लेकिन खबर सामने एक बार जरूर सामने आ रही है कि राजस्थान के कोटा से जो है वो उनको उठा लिया गया है, Osama साहब को उठा लिया गया। खैर, जो भी अपडेट होगा NBC24 पर लगातार आप तक पहुंचाएंगे। बने रहे हमारे साथ। शुक्रिया।